हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, आज की इस Morning News में हम बात करेंगे MCD prt जो Stay है, IR है, उनमें क्या अंतर है, क्या उसका प्रभाव पड़ सकता है। तो साथियों, इससे पहले मैंने कल एक क्वेश्चन दिया था कि रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत के राष्ट्रीय गान के अलावा किस देश का राष्ट्रीय गान लिखा था, तो करेक्ट आंसर है बांग्लादेश। इसमें मैंने टॉप फाइव कमेंट्स लिए, तो रोहित अहलावत, सोनू कुमार, रुखसाना खान, अंजू कुमारी और कविराज तनु, इन्होंने सबसे पहले करेक्ट आंसर दिया है। इसके बाद पहला गुप्त शासक कौन था, ये आज के लिए क्वेश्चन है, पहला गुप्त शासक कौन था। तो साथियों, अभी हम बात करते हैं MCD prt. जैसा कि आप जानते हैं कि MCD prt पर स्टार्टिंग से ही विवाद चलते आ रहे हैं और अभी भी MCD prt पर केस चला हुआ है। आपको पता होगा काफी सारे केसेस चले हुए हैं। हालांकि अभी जो फाइनल जो भी कुछ होगा वो कोर्ट के अंडर है, कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि काफी लोग ये भी बोल रहे होंगे कि एग्जाम कैंसिल होगा, काफी ये बोल रहे हैं कि एग्जाम कैंसिल नहीं होगा। तो जो भी चीजें हैं वो कोर्ट के अंडर है, कोर्ट से बड़ा कोई यूट्यूबर नहीं है, ना कोई भी कोर्ट से बड़ा है। तो साथियों, जैसा कि आपको पता है, कल 9 अप्रैल 2019 को कोर्ट में हियरिंग थी, तारीख थी। तो इसमें क्या हुआ है कि जो IR है मतलब उसको बढ़ा दिया गया है। कब तक के लिए? 17/5/2019 तक के लिए, 17 मई 2019 तक के लिए जो IR है उसे बढ़ा दिया गया है, वो IR कंटिन्यू रहेगा। अब क्वेश्चन आता है कि काफी ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो कंफ्यूज हो रहे हैं कि Stay और IR में अंतर क्या होता है। तो साथियों, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, IR सिंपल छोटा सा आपको एग्जांपल दूंगा। आपने देखा होगा IR का मतलब होता है Interim relief, जिसे हिंदी में बोलते हैं अंतरिम राहत। अंतरिम राहत होती है IR. आपने न्यूज में देखा होगा कई बार क्या होता है कि अंतरिम राहत नहीं मिली, कोर्ट ने नहीं दी अंतरिम राहत। तो अंतरिम राहत वो क्या होती है? तो साथियों, इसमें क्या होता है, जैसे किसी पे केस चल रहा है, किसी पे केस चल रहा है तो वो क्या मांग करता है कि मुझे अंतरिम राहत दी जाए।
अंतरिम राहत का मतलब होता है कि वो जो भी है जिस पे केस चल रहा है वो कुछ टाइम के लिए फ्री हो गया, मतलब कोर्ट जैसे उसे पंद्रह दिन की अंतरिम राहत दे दी तो पंद्रह दिन तक क्या होगा कि उस पर कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी, कोर्ट अपना काम करता रहेगा, लेकिन वो फिफ्टीन डेज के लिए जो वो बंदा है वो फ्री हो गया, उसे ना तो कोई अरेस्ट किया जाएगा ना कुछ किया जाएगा, वो पंद्रह दिन के लिए फ्री हो गया। अब ये चीजें कोर्ट पे भी डिपेंड करती है, ऐसा नहीं कोर्ट पे भी डिपेंड करती है। कोर्ट चाहे तो उसे मतलब लेके भी आ सकता है, कुछ इमरजेंसी आगे उसे लेके भी आ सकता है, ये चीजें। इसका एक और एग्जांपल मैं आपको देता हूं। सपोज करो, ये चीज मैंने पढ़ी भी थी कि कोई पब्लिशर था, उसने बुक पब्लिश करी, इसके बाद किसी ने कंप्लेन कर दी कि ये जो बुक है ये क्या है, जो ये बुक है ये इलीगल है, इसमें मतलब काफी चीजें कॉपीराइटेड है या मतलब कोई अन्य मामला उसमें हो सकता है। तो कोर्ट ने क्या किया, जैसे एक महीने की उसे IR दे दी, मतलब अंतरिम राहत दे दी। तो इसका मतलब ये ये है कि वो बुक तब तक पब्लिश नहीं होगी पंद्रह दिन तक, या दो, जो भी एक टाइम दिया गया उसे एक महीने का टाइम दिया गया, तो एक महीने तक वो बुक पब्लिश नहीं होगी। ध्यान रहे आप, आप सम, समझें ये चीज, एक महीने तक वो बुक पब्लिश नहीं होगी और IR अगर आगे भी बढ़ गया तो आगे भी आगे भी वो पब्लिश नहीं होगी। हालांकि जो अपना वो काम है उसमें कर सकता है कोर्ट के अकॉर्डिंग। अगर कोर्ट बोल दे कि आप अपना जो भी लिखा लिखने का काम है वो कंटिन्यू करें, लेकिन जो बुक ये पब्लिश होगी ये तब होगी जब IR इससे हट जाएगा या IR कंटिन्यू नहीं रहेगा। तो साथियों उम्मीद है कि ये चीज आपको बिल्कुल समझ आ गई होगी कि IR का मतलब होता क्या है। मतलब शॉर्ट टर्म के लिए रिलीफ देना कि उस पर कोई कार्रवाई नहीं करना, वो जैसे है ऐसे, या दोनों पार्टीज को रिलीफ देना कि। और एक चीज और बता देता हूं, IR में और भी कुछ चीजें होती हैं। IR में यह भी होता है कि कोर्ट उस चीज को और जज करता है कि यार मुझे और देखने की जरूरत है, इसमें बहुत गहराई छिपी हुई है, ये चीजें भी होती हैं। तो साथियों वैसे मैं आपको बता देता हूं, जहां तक है जो केस का रिजल्ट आने वाला है, जो डिजर्विंग है उनके पक्ष में जरूर रहेगा और कोर्ट से बड़ा कोई नहीं है। आपको एक बात और बता देता हूं, कल मैंने काफी साथी यूट्यूबर्स की वीडियो देखी थी, तो उसमें वो बोल रहे थे कि देखो हम ऐसा नहीं करते, ब्रेकिंग न्यूज़ ऐसे करके नहीं डालते। तो साथियों मेरा कोई ऐसा टारगेट नहीं है, और उन साथियों से भी बोलना चाहता हूं, मेरा कोई ऐसा टारगेट नहीं है कि मैं किसी का नुकसान चाहूं। ये जो वीडियो मिली, इंफॉर्मेशन मिली, वो मैंने यहाँ पे डाल दी। तो अभी IR का मतलब आप बिल्कुल समझ गए होंगे, IR क्या होता है, शॉर्ट टर्म रिलीफ, छोटे टाइम के लिए रिलीफ देना। ये ऐसे नहीं है अगर IR बढ़ती गई तो इससे दिक्कत होती है।
अब यह कि IR अब 17 मई तक IR है, तो 17 मई तक का क्या है कि जो फाइनल डिसीजन है, मतलब जो रिजल्ट है वो 17 मई से पहले नहीं आ सकता। IR में क्या है कि 17 मई से पहले रिजल्ट नहीं आ सकता, ये चीज है। तो साथियों अभी देखते हैं क्या होता है। हालांकि हम यही चाहते हैं कि जो भी डिजर्विंग है किसी के साथ गलत ना हो, और जो भी सिलेक्टेड है डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि कोर्ट सारी चीजें जा-, जांच के परख के, क्योंकि ऐसे नहीं गलत है तो उसे भी देखेगा वो कि कितना गलत है, क्या ये स-, ये जो केस किया गया है क्या ये जायज है, तो सारी चीजें कोर्ट देखेगा। और ऐसा नहीं है बहुत सारी बातें चल रही कैंसिल होगा नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप टेंशन ना लें, कोर्ट के हाथ में मामला है और कोर्ट से बड़ा कोई नहीं है। तो साथियों good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।